हेलो बच्चा लोग, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे एंड सभी बच्चा पार्टी की स्टडी बहुत अच्छी चल रही होगी। और उम्मीदें यही हैं सभी से कि बच्चा लोग पढ़ाई में कभी भी कोई भी कोताही नहीं करनी है, ठीक है। तो हमने पहला चैप्टर एनसीईआरटी Class10th का कर लिया था और हमने पहले चैप्टर में आपको जो है केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस कराए थे और I hope सभी बच्चा पार्टी ने उस चैप्टर को कवर कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो बच्चा पार्टी प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लें, पूरे चैनल को एक बार विजिट करें, आपको सारी चीज़ें मिल जानी हैं। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ये बैच चल रहा है प्रतिभा बैच के नाम से, और उम्मीद है कि ये बैच आपके बोर्ड एग्जाम तक आपका पूरा सिलेबस कराने में कामयाब रहेगा। तो जुड़े रहें हमारे साथ। और बच्चा लोग एक ही आपसे जो है रिक्वेस्ट रहती है कि हम अपना काम ईमानदारी से कर रहे हैं, आप भी थोड़ा सा थोड़े से एफर्ट लगाते चलें और इस फैमिली को ग्रो कराते चलें। ये फैमिली जितनी बड़ी होती जाएगी बच्चा लोग स्टडी में उतना ही मज़ा आने वाला है। तो पहली बात बच्चा लोग, हमने कल के चैप्टर का थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं लास्ट चैप्टर का, क्योंकि यहाँ पे एसिड बेस एंड सॉल्ट पढ़ने हैं। अब देखो बच्चा लोग, एसिड Bases And Salts पढ़ने हैं तो सिंपल सी बात है, चैप्टर हल्का सा आपको थ्योरेटिकल ज़्यादा लग सकता है, प्रैक्टिकली कम लगेगा, बट प्रैक्टिकली आपको तभी चैप्टर समझ में आएंगे जब आप केमिकल रिएक्शन करना सीख लेंगे, जब आप केमिकल इक्वेशंस बनाना सीख लेंगे, जब आप उनके सिंबॉलिक फॉर्म की इक्वेशन बनाना सीख लेंगे, एलिमेंट्री बेसिस पे इक्वेशन बनाना सीख लेंगे, तब ये चैप्टर्स आपको प्रैक्टिकली बहुत अच्छे समझ में आएंगे। मैंने आप सभी बच्चे लोगों से बोला था मेरी क्लास के टाइम पे आप क्या करें, आपके पास एक कॉपी होनी चाहिए, एक पेन होना चाहिए और एनसीईआरटी की बुक आपके सामने होनी चाहिए। तो चलो फटाफट इतना काम कर लो और एक शेयर मार दो सभी लोग, सभी लोग एक शेयर कर देना। तो आज की क्लास को हम शुरू करने जा रहे हैं जिसमें एसिड्स Bases And Salts पढ़ने हैं। बच्चा लोग क्या पढ़ना है, एसिड्स पढ़ना है, बेसिस पढ़ना है एंड सॉल्ट्स पढ़ना है। हम इसमें इनकी सारी थ्योरी कवर कराने वाले हैं, सारी एक्टिविटी कवर कराने वाले हैं आपकी जो इस चैप्टर के अंदर होगी। तो भाई बच्चा लोग सिंपल सी बात है, एसिड्स क्या होते हैं तो आपने अपनी अर्ली लाइफ में, अपनी डेली लाइफ में आपने बहुत सारी चीज़ें खाई होंगी, पी होंगी, है ना, गोलगप्पे चटकारा ला के मारा होगा, है ना। तो ये जो सिंपल सी बात है कि जहाँ पर खट्टेपन का एहसास होता है, जहाँ पर आपको लगेगा यार ये बड़ा खट्टा है या जो है बड़े उस टाइप का है, तो वहाँ पे क्या होगा, एसिड्स का टेस्ट आएगा। जहाँ पे आपने देखा होगा खाने में कि यार कड़वा लग रहा है, है ना, हल्का सा बिटर टाइप लग रहा है, तो आप क्या देखेंगे, आप वहाँ पे बोलेंगे ये बेसिस है। और आपने देखा हल्का सा नमकीला टाइप लग रहा है, तो आप बोलेंगे कि वो सॉल्ट है। तो ये तो बच्चा लोग, बात हो गई कि सिंपल सी बात है, हम लोग खाने पीने में ज़्यादा रहते हैं तो खाने पीने की बातें याद रहती हैं। तो ये एक सिंपल सी बेसिक सी थ्योरी है जो एनसीईआरटी भी कवर करती है कि हम लोग on the basis of indicators के बेसिस पे, हम लोग on the basis of test के बेसिस पर, हम on the basis of some indicators जो है natural indicators and synthetic indicators के बेसिस पर भी हम जो है इस चैप्टर को देखने वाले हैं। तो हमें पहले क्या देखना है, पहले ये देखना है कि हम लोग आइडेंटिफिकेशन में क्या-क्या करेंगे। ठीक है बच्चा लोग, पहले हमने क्लास लेने की कोशिश की थी बट टेक्निकल इशू आ गया, फिर आफ्टर that reject करनी पड़ी क्लास और फिर हम आपकी क्लास सेकेंड टाइम ये ले रहे हैं। ठीक है, तो आइडेंटिफिकेशन में हम लोग क्या देखेंगे, सिंपल सी बात हमें ये है कि हम on the basis of test देखेंगे, on the basis of test कि भाई, अ, टेस्ट के बेसिस पर आप बच्चा लोग कैसे पता करेंगे कि क्या एसिड है क्या बेस है, क्योंकि कभी-कभी यहाँ से सवाल आता है, ख्याल नहीं आता है। तो सिंपल सी बात है, ख्याल नहीं लाने हैं। अगर किसी गोलगप्पा से उनके मुंह में पानी आ गया हो तो भाई टेंशन मत लेना, मार्केट जाना खा के आना, ठीक है। बट पहले चैप्टर, फिर ऑन the basis of हम इंडिकेटर्स देखेंगे, on the basis of indicators कि भाई इंडिकेटर्स कौन-कौन से हमारे पास जो हमें ये बता सकें कि जो है कि एसिड है कि बेस है कि सॉल्ट है। ठीक है, on the basis of indicators के बेसिस पे भी हम देखेंगे और भी कुछ चीज़ें होंगी जो हम इसी चैप्टर के अंदर कवर कर लेंगे। ठीक है, तो पहली बात हम देखेंगे क्या बोला उसने, बोला प्रीवियस क्लासेस में हमने ये सारी बातें कुछ देख ली हैं, कुछ चीज़ें पढ़ ली हैं। सिंपल सी बात है, हमारा जो प्रीवियस लेक्चर था, जो प्रीवियस क्लासेस थी, वो हमारी केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन पर थी। तो यहाँ पर एसिड बेस एंड सॉल्ट पढ़ना है, तो वहाँ पर हमने एसिड्स की रिएक्शन विद मेटल्स देखी थी, एसिड्स की रिएक्शन विद सम कंपाउंड्स देखे थे, और जा करके हमें पता चला था कि एसिड्स यानी कि जो एसिड हैं वो किस कंपाउंड के साथ क्या प्रॉपर्टी शो करते हैं, मेटल के साथ क्या प्रॉपर्टी शो करते हैं। इस वजह से ये बुक भी बोल रही है कि कुछ चीज़ें हमने प्रीवियस क्लासेस में ऑलरेडी पढ़ रखी हैं। ठीक है, तो that the sour and bitter taste of food are due to acids and bases respectively. अगर आपको कोई चीज़ सोर लगती है यानी खट्टेपन का एहसास दिलाती है, तो वहां पर आप बोलो कि ये एसिड है, इसमें क्या है, एसिड है। अब किस टाइप का एसिड होगा, किस फॉर्म का एसिड होगा, आखिर उसके पॉजिटिव इंपैक्ट क्या होंगे, निगेटिव इंपैक्ट क्या होंगे, पॉजिटिव कंसिक्वेंसेस क्या होंगे, निगेटिव कंसिक्वेंसेस क्या होंगे, ये सारी बात की बातें हैं जब हम प्रॉपर्टीज को पढ़ेंगे। ठीक है, तो उसके बाद हम देखेंगे कि अगर बिटर टेस्ट आता है, अगर कड़वेपन का टेस्ट आता है, तो हम बोलेंगे वहां पर क्या प्रेजेंट है, वहां पर बेसिस प्रेजेंट है, यानी कि बेस प्रेजेंट है। अब कौन सा बेस प्रेजेंट है बच्चा लोग, ये हम बाद में देखेंगे। ठीक है, तो प्रेजेंट इन नेम, सिंपल सी बात यही बात बोली गई है। और ये बोला गया है कि भाई हमारी जो फैमिली है वो फैमिली जो है इन प्रॉब्लम्स को फेस करती है, problem of acidity after over eating. तो हम लोग ये भी देखेंगे कि हमारी फैमिली जैसे मान लो मैरिज में गए, अब आप मैरिज में गए, आपने कहा आहा गोलगप्पे, आपने कहा आहा रसगुल्ले, तो अब भाई सब गोलगप्पे रसगुल्ले आपने देखा वाह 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 क्या चाट है चाट है, तो चाट को तो आप चाटने लग गए और आपने इतनी चाट ली इतनी चाट ली कि भाई समझ ही नहीं आया कि पेट कब फुल हो गया और ओवर डाइट कब हो गई।
ठीक है, ये भी समझ नहीं आया क्योंकि भाई फ्री का था, शादी में थी, है ना, दूसरी की बर्बादी में हम अपने मजे करेंगे, यही तो हमने सीखा है बचपन से। चलो, तो यहाँ पे क्या होता है कि प्रॉब्लम्स ऑफ एसिडिटी आती है। आखिर भाई ओवर ईटिंग के बाद एसिडिटी क्यों आती है, बेसिडिटी क्यों नहीं आती? ये भी सोचने वाली बात है कि एसिडिटी आ सकती है तो बेसिडिटी भी तो आ सकती थी, लेकिन नहीं आई, एसिडिटी ही आई, गैसेस प्रॉब्लम हुई। अब बोल रहे हैं मम्मा खट्टी डकारें आ रही हैं, मम्मा सोर टाइप से डकार आ रही है, यार ऐसे कैसे आ रही है? तो आपको ये सोचना चाहिए था बच्चा लोग, बट आपने नहीं सोचा होगा। वही बात है ना कि दूसरे की बर्बादी में हम तो अपनी खुशियां मनाएंगे। तो सिंपल सी बात है, किसी की शादी हो रही थी और हमने क्या किया, हम तो खाना खाएंगे। Which of the following would you suggest as remedy, lemon juice, vinegar और बेकिंग सोडा सॉल्यूशन। तो क्या हम लोग इन चीज़ों को सजेस्ट कर सकते हैं कि भाई तुम्हें क्या आ रही है, मान लो तुम्हें खट्टी डकारें आ रही हैं, तुम्हें एसिडिटी की प्रॉब्लम हो गई, सपोज कर लो पापा जी गए थे म-, कहीं मार्केट और पापा जी ने तुमसे चोरी करके कुछ खा के चले आए। अब देखो चोरी करके कुछ खा के चले आए, हजम हुआ नहीं, क्यों? तुमने खाई नहीं। अब तुमने कहा कि यार हम भी जाते, हम भी मार्केट में बढ़िया मजे उड़ाते, गोलगप्पे उड़ाते, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। उसके चक्कर में पापा जी को हो गया तुम्हारे एसिडिटी की प्रॉब्लम। अब क्या बोलोगे, क्या आप ये बोल सकते हो कि भाई पापा जी आप ना लेमन जूस ले लो, आप ना विनेगर ले लो, आप ना बेकिंग सोडा ले लो, क्या ये सारी चीजें आप सजेस्ट करोगे? Which properly did you think of while choosing the remedy? आप आखिर मेडिसिन के टाइप में क्या चूज करोगे, आप क्या खाने को बोलोगे, आप क्या पीने को बोलोगे? आप बोलोगे हाजमोले, हाजमोले की गोली ले लो, आप बोलोगे रामदेव बाबा का चूरन ले लो, आप बोलोगे जो है किसी बाबा का चूरन ले लो। तो भाई साहब बाबा के चूरन में क्या है? बच्चा लोग आपको ये समझना है कि जो बाबा ने चूरन दिया उस चूरन में क्या है, और बाबा बोल रहा है कि बेटा ये हाजमे के लिए एकदम परफेक्ट है। अब भाई सब बाबा के कहने पे तो आ गए। अब पापा जी बोले बेटा ले लो चूरन, अब आपने बाबा जी की पुड़िया ले ली। अब बाबा जी की पुड़िया में क्या था कभी ये आपने सोचा? नहीं सोचा होगा, मुझे पता है, मैं जानता हूँ बच्चा लोग कि बच्चा लोगों को ना सोचने में ही तकलीफ है, क्यों हम अपने दिमाग को तकलीफ क्यों दें, है ना। लेकिन बाद में भगवान पूछेंगे, पूछते रहेंगे कि हाँ भगवान हमारे पास आपने दिया था लेकिन हमने यूज नहीं किया। तो दुनिया में आए हो यार तो यूज कर लो दिमाग का, ठीक है। Surely you must have used your knowledge. तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, आपको अपनी नॉलेज की जरूरत होगी about the ability of acids and bases to nullify each other's effect. तो आपको यहाँ पे ये जानना होगा कि हमें अगर एसिडिटी हो रही है तो हम क्या लें ताकि हमारे एसिडिटी की प्रॉब्लम को वो कंपाउंड, वो सब्सटेंस क्या कर दे, न्यूट्रलाइज कर दे, न्यूलीफाई कर दे, यानी कि उसके इफेक्ट को ख़त्म कर दे, हमारी गैसेस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे। क्या बात क्लियर हुई बच्चा लोग?
Recall how we tested sour, आखिर हम सोर को टेस्ट कैसे करते हैं, बिटर सब्सटेंसेस को टेस्ट कैसे करते हैं विदाउट टेस्टिंग देम। आखिर हम पता कैसे करेंगे कि ये कंपाउंड सोर है, कि ये कंपाउंड बिटर है, कि ये कंपाउंड एसिड है, कि बेस है, कि सॉल्ट है, आखिर कैसे विदाउट टेस्टिंग देम, उन्हें बिना टेस्ट किए। क्या बात समझ में आ रही है? You already know that the acid are sour in taste. Simple सी बात है, आप जानते हो कि जो एसिड्स होते हैं वो टेस्ट में सोर होते हैं, यानी खट्टे टाइप के होते हैं। Change the colour of blue litmus to red. तो यहाँ पर अब देखो बच्चा लोग, यहाँ पे है क्या, अब यहाँ पे आपको एक बात और निकल के आ गई, ये कह रहा है कि जो एसिड होता है, जो एसिड होता है on the basis of taste को समझना, जो एसिड होता है बोल रहा है सोर होता है इन टेस्ट, किसमें, इन टेस्ट, ठीक है, सोर होता है इन टेस्ट। लेकिन ये बोल रहा है कि जब आप इसी एसिड के पास में ब्लू लिटमस पेपर को लेकर के जाओगे तो blue litmus paper red litmus paper में कन्वर्ट हो जाएगा बच्चा लोग। यानी कि यहाँ पर बात क्या आई, यहाँ पे बात आई इंडिकेटर की। किसकी बात आई बच्चा लोग, इंडिकेटर की। अब देखो बच्चा लोग, इंडिकेटर की बात क्या कहती है। इंडिकेटर का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ जो हमें इंडिकेट कर दे। जैसे आपने आजकल देखा होगा, आजकल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का ज़माना है और हम लोग आज हर एक चीज़ इलेक्ट्रॉनिकली करना चाहते हैं कि हमारे पास इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक ये हो, हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक वो हो, सारी की सारी चीज़ें कैसी हैं, इलेक्ट्रॉनिक हैं, ठीक है। तो हमने देखा है कॉमन सा आजकल ट्रेंड चलता है कि टंकी भर जाती है पानी की और वहाँ पे एक क्या लगा रहता है, सायरन टाइप लगा रहता है और वो हमें आवाज़ देता है कि आपकी पानी की टंकी भर गई है। तो वहाँ पर क्या है, वहाँ पर वो एज ए इंडिकेटर वर्क कर रहा है बच्चा लोग। कैसे कर रहा है, एज अ इंडिकेटर। क्या बात समझ में आ रही है? तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर जो ब्लू लिटमस पेपर है, जो ब्लू लिटमस पेपर है वो रेड में कन्वर्ट हो गया है। यानी ब्लू लिटमस पेपर क्या है, एक इंडिकेटर है बच्चा लोग। क्या है बच्चा लोग, इंडिकेटर है। यानी कि उसने इंडिकेट कर दिया, हमने उस एसिड को चखा भी नहीं, हमने उस एसिड को चखा भी नहीं और उसने इंडिकेट कर दिया कि भाई ब्लू लिटमस पेपर को अगर तुम मेरे पास लेके आओगे तो मैं उसे रेड कर दूंगा, और अगर मैंने उसे रेड कर दिया तो समझ जाना कि मैं एसिड हूँ। एसिड अपनी पहचान इंडिकेटर के थ्रू बताना चाह रहा है कि बच्चा लोग आप मेरे पास क्या लेके आओ, ब्लू लिटमस पेपर को लेके आओ, मैं अगर उसे रेड कर दूं तो समझ जाना कि मैं एसिड हूँ। क्लियर है? Whereas bases are bitter, जहां पर देखा जाए दूसरी साइड तो बेसिस का टेस्ट कैसा होता है, बिटर होता है, यानी कड़वे टाइप का होता है, हल्का सा कसैला टाइप का होता है। आपने ये चीज़ खीरे वगैरह में बहुत देखी होगी कि जो खीरे का साइड वाला, जैसे मान लो खीरा होता है तो खीरे का साइड वाला आप ये पोर्शन देखेंगे, जब हम ये पोर्शन निकाल के फेंक देते हैं, क्यों फेंक देते हैं, क्योंकि इसमें ना जो है बहुत कसैलापन होता है, यानी बिटर टेस्ट होता है, तो हम बोलते हैं कि इस पोर्शन को फेंक दो, लेकिन हमने सोचा नहीं, हमने सोचा नहीं कि भाई ये कसैला क्यों है, ये बिटर क्यों है, तो यानी यहाँ पर कोई ना कोई बेस प्रेजेंट होगा, इस वजह से वो टेस्ट में कैसा है बच्चा लोग, बिटर है। कैसा है बच्चा लोग, बिटर है। अगर हमें सोर टेस्ट आता तो हम क्या बोलते बच्चा लोग कि वहां पर वो एसिड है, कोई ना कोई एसिड वहां पर प्रेजेंट होगा, ठीक है। Change the colour of the red litmus to blue. अब ये कह रहा है बेस क्या कह रहा है, कह रहा है कि भाई अगर मेरे पास तुम रेड लिटमस पेपर लेकर के आए, कौन कह रहा है बच्चा लोग, बेस। बेस क्या कह रहा है कि अगर बच्चा लोग तुम मेरे पास रेड लिटमस पेपर को लेकर के आए तो मैं उस रेड लिटमस पेपर को क्या करूंगा, ब्लू में चेंज कर दूंगा। बच्चा लोग ये सीधी सी बात बेस बोल रहा है, तो आप लोग समझ जाना कि ये क्या है, बाय नेचर बेस है। क्या क्लियर है? तो litmus is a natural indicator. तो आपको एक बात यहाँ से ये याद रखनी है कि जो लिटमस पेपर होते हैं वो किस टाइप के इंडिकेटर होते हैं। Turmeric is another such indicator, तो टर्मरिक भी एक तरह से इसी प्रकार का इंडिकेटर है। तो आपको दोनों इंडिकेटर याद रखने हैं कि भाई साहब लिटमस भी हमारे पास क्या है, एक नेचुरल इंडिकेटर के फॉर्म में है, टर्मरिक भी क्या है हमारे पास एक नेचुरल इंडिकेटर के फॉर्म में है। क्लियर है? Have you notice that the stain of curry, कह रहा है stain of curry on a white cloth, कह रहा है कि एक व्हाइट क्लॉथ में बिकम्स रेडिश ब्राउन, आखिर वो कैसे रेडिश ब्राउन बन जाता है, जब, कब, when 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 जब soap which is basic in nature, जब हम किसी सोप को जो कि जिस सोप का नेचर बेसिक है, यानी कि बेसिक है उसका nature, is scrubbed on it, और आखिर जब हम उसे घिसना चालू करते हैं या उस पर स्क्रब करना चालू करते हैं या धुलने के लिए रगड़ना चालू करते हैं, तो आखिर एक स्टेन ऑफ करी जो कि व्हाइट क्लॉथ पे रेडिश ब्राउन कैसे बन जाती है, क्या ये आप कभी सोचा? क्या आपने ये कभी सोचा? बिल्कुल नहीं सोचा, तो सोचना चाहिए था। तो ठीक है, इट टर्न्स येलो अगेन, ये दोबारा से येलो हो जाएगी when the cloth is washed, जब आप कपड़े को धुल लोगे विद प्लेंटी ऑफ वाटर, किसके साथ, पानी के साथ। ठीक है, you can also use synthetic indicators. अब देखो एक बात हमारे पास आई थी कि हमें भाई क्या जानना है, हमारे पास है नेचुरल इंडिकेटर। नेचुरल इंडिकेटर में हमने जाना कि जो हमारे पास लिटमस पेपर है और लिटमस पेपर है तो उस लिटमस पेपर की हेल्प से हम लोग क्या करेंगे, पता कर लेंगे कि एसिड होगा तो सिंपल सी बात है ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट कर देगा, और अगर बेस होगा तो वो रेड, रेड लिटमस पेपर को ब्लू में कन्वर्ट कर देगा। तो, तो बात थी नेचुरल इंडिकेटर्स की। अब यहाँ पे कुछ बात आ रही है आपके सिंथेटिक इंडिकेटर्स की। किसकी बच्चा लोग, सिंथेटिक इंडिकेटर की। अब देखो सिंथेटिक इंडिकेटर कौन कौन से हैं, सच एज मेथिल ऑरेंज, आपका मेथिल ऑरेंज है, अगर आप देखेंगे उसके बाद फिनोफ्थलीन है। देखो बच्चा लोग फिनोफ्थलीन क्या होता है, फिनोफ्थलीन का अगर आप फार्मूला देखेंगे तो आपको C twenty H fourteen O four मिलेगा। क्लियर है?
C twenty H fourteen O four, तो ये होता है phenolphthalein. To test for acids and base, आखिर हम इन्हें एसिड एंड बेस के टेस्ट में यूज करेंगे तो क्या होने वाला है। तो बच्चा लोग मैं आपको एक बात यहाँ पे बहुत क्लियरली बता दे रहा हूँ कि मेथिल ऑरेंज एक टाइप का कंपाउंड है जो कि आप कह रहे हो सिंथेटिक इंडिकेटर है, फिनोफ्थेलिन भी एक टाइप का कंपाउंड है। अब देखो इन्हें क्या करेंगे, इनके इन्हें एक एक करके एसिड एंड बेस में मिलाएंगे। तो अगर आप देखोगे, सिंपल सी बात अगर आप देखोगे कि जब मेथिल ऑरेंज को मिलाओगे ना, तो मेथिल ऑरेंज के केस में क्या होता है कि एसिड में तो कोई भाई चेंजेस नहीं, लेकिन बेस आएगा तो बेस में ये पिंक कलर में चेंज हो जाता है। सॉल्यूशन किसमें, पिंक कलर में। तो ये हमें बता देता है कि भाई साहब अगर हम मेथिल ऑरेंज के पास बेस लेके जाएं और वो पिंक कलर में चेंज हो जाए तो हम बोलेंगे कि ये भाई क्या है, ये हमारे पास बेस है, ठीक है। ऐसे ही कुछ फिनोफ्थेलिन का केस है। फिनोफ्थेलिन के पास में जब हम एसिड लेके जाते हैं तो ये रेड कलर में हो जाता है, यानी कि इसके पास हम लेके गए एसिड और एसिड लेके जाएंगे तो ये हो जाता है रेड कलर में, किसमें, रेड कलर में। तो हम बोलेंगे कि ये भाई साहब क्या है, ये हमारे पास एसिड है। अगर वहाँ पर रेड कलर दे दे फिनोफ्थेलिन, अगर हमने फिनोफ्थेलिन के सॉल्यूशन में किसी एक ऐसे कंपाउंड को मिलाया जिस कंपाउंड का नेचर हम नहीं जानते, हमें नहीं पता बच्चा लोग कि वो एसिड है या बेस है, तो वहाँ पर क्या होगा, अगर रेड कलर आ जाए उस सॉल्यूशन में रेड कलर आ जाए तो हम क्या बोलेंगे कि ये एसिड है। और अगर हम लोगों ने सपोज करो हमने बेस मिला दिया और वहाँ पर येलो कलर आ जाए, कैसा कलर आ जाए, येलो कलर आ जाए, तो जब येलो कलर दे दे सॉल्यूशन तो आप बोलोगे कि ये बेस है, ये जो कंपाउंड हमने फिनोफ्थेलिन में मिलाया है, जो भी कंपाउंड हमने फिनोफ्थेलिन में मिलाया है वो बेसिक नेचर का होगा। वो कैसा होगा, बेसिक नेचर का होगा। बच्चा लोग ये आपको इंडिकेटर्स इंडिकेट करते हैं कि आखिर कौन सा कंपाउंड एसिड फॉर्म में है या कौन सा कंपाउंड बेसिक नेचर का है या कौन सा कंपाउंड एसिड नेचर का है। I hope, उम्मीद करता हूँ कि सभी बच्चा लोगों को ये बात समझ में आई होगी। क्लियर है यहाँ तक? तो litmus solution is a purple dye which is extracted from lichen, a plant belonging to the division, ठीक है, Thallophyta, and is commonly used as an indicator when the litmus solution is neither acidic or basic. तो जहाँ पर जो है litmus acidic and basic show नहीं करता तो वहाँ पे थैलोफाइटा का यूज कर लेते हैं। एट कलर्स is purple, और इसका कलर कैसा होता है, पर्पल होता है, ठीक है। There are many other natural materials like red cabbage leaves, turmeric, coloured petals of some flowers such as hydrangea, petunia and geranium, ठीक है, geranium which indicate the presence of acid और बेसिस इन अ सॉल्यूशन। तो ये हमारे पास कुछ नेचुरल इंडिकेटर्स हैं जो हमें बताते हैं किसकी प्रेजेंस को, एसिड एंड बेस की प्रेजेंट को, ठीक है। These are called acid base indicators और समटाइम्स सिंपली इंडिकेटर्स। तो इन्हें कभी-कभी तो कहा जाता है एसिड बेस इंडिकेटर और कभी-कभी इन्हें सिंपली इंडिकेटर के फॉर्म में भी जाना जाता है। क्या ये बात क्लियर होगी बच्चा लोग? क्या ये बात क्लियर है? चलिए तो यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा कि यहाँ पे कुछ बातें बोली गई हैं क्वेश्चन फॉर्म में। आखिर मैंने बोला है क्वेश्चंस आपको करने हैं बच्चा लोग, तो आपकी जब डीपीपी की क्लास आएगी सारी चीज़ें कराई जाएंगी, प्रैक्टिस कराई जाएंगी, इवन टेन ईयर के पीवाईक्यू भी आपको कराए जाएंगे। तो कह रहा है कि you have been provided with three test tubes, आपको तीन टेस्ट ट्यूब दी गई हैं। One of them contains distilled water, एक में डिस्टिल्ड वाटर है, and other two contains an acidic solution and a basic solution respectively. तो मान लो आपके पास तीन टेस्ट ट्यूब हैं, एक टेस्ट ट्यूब बच्चा लोग आपके पास ए है, दूसरी टेस्ट ट्यूब बच्चा लोग आपके पास बी है और तीसरी आपके पास सी है। अब इसमें आपके पास वाटर है, कैसा वाटर है, डिस्टिल्ड वाटर है बच्चा लोग। आपके पास एक में ए में डिस्टिल्ड वाटर है, ठीक है बच्चा लोग। आपके ए टेस्ट ट्यूब में क्या है, डिस्टिल्ड वाटर है। बी में आपके पास कोई एक ऐसा सॉल्यूशन है जो एसिडिक नेचर का है, जो कैसा है, एसिडिक नेचर का है। और आपके पास सी में कोई एक ऐसा सॉल्यूशन है जो बेसिक नेचर का है। कैसा है बच्चे लोग, बेसिक नेचर का है। तो इस बात को ध्यान देना। If you are given only red litmus paper, अगर आपके पास रेड लिटमस पेपर है, how will you identify the contents of each test tube, तो आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे? तो देखो बच्चा लोग, सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पे ध्यान देना है। अगर आप, अगर आप क्या करोगे, आप उस लिटमस पेपर को डिस्टिल्ड वाटर के पास लेके जाओगे तो आप देखोगे क्या कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर एसिड के पास लेके जाओगे तो क्या कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर आप बेस के पास लेके जाओगे तो भी आप ये चेक करोगे ना। तो हमने अभी पढ़ा है कि जो बेस होता है वो रेड लिटमस पेपर को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है। तो अगर जो भी सॉल्यूशन रेड लिटमस पेपर को ब्लू में कन्वर्ट कर देगा, जो भी सॉल्यूशन रेड लिटमस पेपर को ब्लू में कन्वर्ट कर देगा, हम बोलेंगे वो बेस है। हम क्या बोलेंगे, बेस है। हमें बेस पता चल जाएगा तो हमें अपने आप से एसिड एंड डिस्टिल्ड वाटर पता चल जाएंगे। क्या बात क्लियर है? क्या बात क्लियर है? Is it clear? तो आप रेड, रेड लिटमस पेपर के होते हुए भी आप ये पता कर सकते हो कि आपके पास कोई रेड लिटमस पेपर है या आपके पास कोई ब्लू लिटमस पेपर है या आपके पास कोई भी ऐसा इंडिकेटर है जो आपको हल्का सा भी इंडिकेशन दे सकता है, तो आप पता कर सकते हो, इजीली पता कर सकते हो कि वहाँ पर कौन सा कंपाउंड या कौन सा सॉल्यूशन किस नेचर का होगा। क्या क्लियर है मेरी बात बच्चा लोगों को? चलिए देखो, मैं यही यही बात बोल रहा हूँ कि कभी-कभी यहाँ से सवाल आते हैं, इस वजह से आपको ये सारी बातें याद रखनी है। तो understanding the chemical properties of acids and bases, तो अब हमें यहाँ पर केमिकल प्रॉपर्टी देखनी होंगी। हमारी एक्टिविटी आ चुकी है 2.1। सबसे पहली बात है कि acids and bases in the laboratory form में किस फॉर्म में होंगे। तो बच्चा लोग टेंथ में हमने देखा है, बहुत सारी चीज़ें देखी हैं कि जो है जो भी टेंथ के स्टूडेंट होते हैं उन्हें प्रैक्टिकल नहीं कराए जाते या उन्हें लैब में केवल एज ए डेमोन्स्ट्रेशन के लिए भी तक नहीं लेके जाया जाता। यही सच्चाई है स्कूलों की और ये बहुत डेंजर सच्चाई है, क्योंकि जिस जो भी जो भी एक्टिविटी आपकी बुक में है वो आपके साथ लाइफ में प्रैक्टिकली होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? प्रैक्टिकली। अब देखो यहाँ पे क्या करे, करे collect the solution from the science laboratory. Hydrochloric acid आपको वहाँ से कलेक्ट करना है, सल्फ्यूरिक एसिड कलेक्ट करना है, नाइट्रिक एसिड कलेक्ट करना है, उसके बाद एसिटिक एसिड को भी कलेक्ट करना है, सोडियम हाइड्रोक्साइड की बात की गई है, calcium hydroxide, potassium hydroxide, magnesium hydroxide and ammonium hydroxide. तो कह रहा है ये एक्टिविटी कह रही है कि आपको लैब के अंदर छोड़ दिया गया है, ठीक है। वहाँ पे सिंपल सी बात है, एक इंस्ट्रक्शंस होंगे, आपको वहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे, आपके पास पूरे प्रिकॉशंस होने चाहिए, आपके पास इन्विजिलेटर होंगे और वो आपको देख रहे होंगे, ठीक है, इन्विजिलेट कर रहे होंगे। तो उनकी निगरानी में आप क्या करोगे, आप जाओगे और इन एसिड्स और बेसिस को उठा करके लाना है, ठीक है। Put a drop of each of the above solution on a watch glass. कह रहा है कि हर एक सॉल्यूशन का एक एक ड्रॉप आप क्या करो, वॉच ग्लास पे क्या करो, जो है उन्हें रखो one by one and test with a drop of indicator shown in table 2.1। तो कह रहा है कि ये चीज़ें करो ही करो और ये शो करो कि भाई जो आपके इंडिकेटर्स हैं वो आपको क्या इंडिकेशंस दे रहे हैं, ठीक है, क्या इंडिकेशन दे रहे हैं, आपको क्या मिलने वाला है, आप कैसे फाइंड करोगे कि आप जो भी सॉल्यूशन लेकर के आए हो लेबोरेटरी से, जो भी सॉल्यूशन आप लैब से लेकर के आए हो, क्या उसका नेचर एसिडिक है, क्या उसका नेचर बेसिक है, क्या वो सच में एसिड है, क्या वो सच में बेस है, क्या दोनों हैं, आखिर ये कैसे पता करोगे। तो सिंपल सी बात है, कोई एक कंपाउंड दो नेचर शो बहुत कम करते हैं, in the case of rarer चीज़ों में होता है, ऐसा भी नहीं होता कि नहीं शो करते, ठीक है। बट यहाँ पे आपके सिंपली केस में एक ही सॉल्यूशन एक ही नेचर शो करने वाला है, ठीक है। व्हाट चेंज इन कलर, आखिर कलर में क्या चेंजेस आएंगे। Did you observe with red litmus paper, फिर उसके बाद ब्लू लिटमस पेपर, और फिर उसके बाद phenolphthalein and methyl orange solution for each of the solution taken. तो कह रहा है कि भाई साहब जब आपके पास ये सारी चीज़ें हैं, यानी आपके पास सैंपल सॉल्यूशन है जो आप लेकर के आए हो, आप एच सी एल लेकर के आए हो वहाँ से, कि एच टू एस ओ फोर लेकर के आए हो, कि आप एच एन ओ थ्री लेके आए हो, कि C H three C double O H लेके आए हो, कि आप एन ए ओ एच लेकर आए हो, कि एम जी ओ एच का होल ट्वाइस लेकर आए हो, कि आप अमोनियम हाइड्रोक्साइड लेकर के आए हो। आखिर आप पता कैसे करोगे कि ये एसिड है? मैं बोल दूँ कि एच सी एल एसिड है या बेस है, मैं आपको ना बताऊँ। सपोज करो मैं आपका इन्विजिलेटर हूँ, क्या हूँ, इन्विजिलेटर हूँ या इंस्ट्रक्टर हूँ, और मैंने आपको बोला, मैं एक सपोज करो लैब असिस्टेंट हूँ, और मैंने आपको बोला कि बेटा मेरे को एक बात ये बताओ कि मैं तुम्हें एक सॉल्यूशन दे रहा हूँ, सॉल्यूशन ए दे रहा हूँ, और मैंने बोला कि बेटा ये बताओ कि जो सॉल्यूशन ए है इसका नेचर क्या है।
इसका नेचर क्या है। तो आप बोलोगे सर एक बात बताइए, मुझे जो इसका नेचर पता करना है वो किस बेसिस पे पता करना है। तो मैं बोलूँगा बेटा तुम्हारे पास रेड लिटमस पेपर है तो ही बता दो, लिटमस पेपर के बेसिस बता दो कि अगर रेड लिटमस पेपर है तुम्हारे पास तो क्या होगा, या ब्लू लिटमस पेपर है तो उसके बेसिस पे बता दो, ठीक है। या तुम्हारे पास फिनोफ्थलीन का सॉल्यूशन है तो उसकी बेसिस पे बता दो, फिनोफ्थलीन है उसके बेसिस पे बता दो, या मेथिल ऑरेंज सॉल्यूशन है तो उसके बेसिस पर भी आप बता दो। मतलब मैं ये कहूँगा कि आपके पास ये चारों चीज़ें हैं और इन फोर इंडिकेटर्स के बेसिस पे आप मुझे इस सॉल्यूशन का नेचर बता दो। क्या बता दो? नेचर बता दो। क्या ये बात क्लियर हो रही है बच्चा लोग? बच्चा लोगों को क्या ये बात क्लियर हो रही है? I hope, उम्मीद करता हूँ क्लियर हो रही होगी। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं सिंपल सॉल्यूशन के पास रेड लिटमस पेपर लेके जाऊँगा। अगर सपोज करो ये रेड लिटमस पेपर, ये रेड लिटमस पेपर क्या हो गया, ब्लू में कन्वर्ट हो गया, तो मैं बोलूँगा ये जो सॉल्यूशन ए है ये बेस नेचर का है। कैसे नेचर का है? बेस नेचर का है, क्योंकि मैं अन्य अभी प्रॉपर्टी पढ़ाई है कि अगर रेड लिटमस पेपर ब्लू में कन्वर्ट हो जाए, अगर रेड लिटमस पेपर ब्लू में कन्वर्ट हो जाए तो क्या होगा, वो आपका बेस नेचर का सॉल्यूशन होगा। यही बात पढ़ाई है। अगर सपोज करो मैंने ए सॉल्यूशन के पास में मैं ब्लू लिटमस पेपर को लेके गया, क्या लेके गया, ब्लू लिटमस पेपर को लेके गया, और blue litmus paper by chance मान लो सिंपली, अ, सेकेंड केस में बी है, ठीक है, या इसी केस में मान लो, मान लो ये रेड में चेंज हो गया, तो आप क्या बोलोगे कि जो अब ये ए सॉल्यूशन है ना, ये एसिडिक नेचर का है। कैसा है? एसिडिक नेचर का है। क्या बात समझ में आ रही है? नहीं आ रही है। अब अगर सपोज करो मैं फिनोफ्थलीन के सॉल्यूशन में मैंने एक के सॉल्यूशन को मिलाया और अगर यहाँ पर कलर रेड आ जाए, क्या आ जाए, रेड आ जाए, तो अब भी आप बोलोगे कि ये कैसा है, ये एसिड नेचर का है। कैसा है? एसिड नेचर का है, ठीक है। अगर यहाँ पर सपोज करो मेथिल ऑरेंज के पास लेके गया और यहाँ पर नो चेंज हो, मान लो कोई चेंज ही ना आए, तब भी आप क्या बोलोगे कि ये जो सॉल्यूशन है ये कैसा है, एसिड नेचर का है। क्या ये बच्चे लोग बात समझ में आ रही है? क्या बच्चे लोग ये आपको बात समझ में आ रही है? तो आप करने क्या वाले हो, आप सिंपल सी बात है, वहाँ पे आप एक टेबल बनाओगे। किस फॉर्म में टेबल बनाओगे मैं ये भी आपको बता देता हूँ। देखो गौर करना थोड़ा सा कि आपको टेबल किस फॉर्म में बनानी है, जिस फॉर्म में एनसीईआरटी ने दे रखी है उसी फॉर्म में बनानी है, ठीक है। तो आपको टेबल में ये लिखना होगा, एक एक करके आपको भैया बताना होगा कि जितने भी सॉल्यूशन आप लेकर के आए हो उतने सॉल्यूशन आपको टेबल में दिखाने हैं, ठीक है। आप जब आप उतने सॉल्यूशन आपको टेबल में दिखाएंगे तो आप क्या करेंगे, देखो आपकी कुछ टेबल थोड़ा सा यूं बड़ी बनेगी। अगर सपोज करो आपके पास H C L, अ, सॉल्यूशन फॉर्म में आया, क्या आया, एच सी एल, ठीक है, आपने एच सी एल ले लिया, आपने बोला कि मैं इसके पास रेड लिटमस पेपर लेके जा रहा हूँ, रेड क्या लेके जा रहा हूँ, रेड लिटमस पेपर लेके गया, ठीक है। अब रेड लिटमस पेपर ले जाने पर मुझे इसमें कोई चेंज नहीं आया, मान लो नो चेंज, मान लो नो चेंज, ठीक है। फिर कहा ठीक है, फिर आप ब्लू लिटमस पेपर लेके गए, क्या ब्लू लिटमस, जब आप ब्लू लिटमस पेपर लेके जाओगे तो बोला ब्लू लिटमस रेड में हो गया, किसमें कन्वर्ट हो गया, रेड में कन्वर्ट हो गया। तो आपको यहाँ से एक चीज़ बता देनी है कि ब्लू लिटमस पेपर रेड में कन्वर्ट हो गया, मतलब कि इसका नेचर कैसा है, एसिड है। कैसा है, एसिड है। कैसा है, एसिड है। अगर सपोज करो मैं बोला कि बेटा इसके, इसके सॉल्यूशन को फिनोफ्थलीन से मिलाओ, जब फिनोफ्थलीन से आप मिलाओगे, अगर सपोज करो सॉल्यूशन रेड आ गया, कलर कैसा दे दिया, रेड दे दिया, तो भी आपको क्लियर हो जाना है, कंफर्म हो जाना है कि इसका नेचर एसिड है, इसका नेचर कैसा है, एसिड है, ठीक है। अगर आप सपोज करो मैंने बोला नहीं बेटा आप मेथिल ऑरेंज सॉल्यूशन के पास लेके जाओ, किसके पास, मेथिल ऑरेंज, और मेथिल ऑरेंज के पास ले जाने पर अगर आपको कोई चेंजेस ना मिले, नो चेंज, कोई कलर ही ना आए, कोई कलर ही ना आए, तो आप क्या बोलोगे, तब भी आप बोलोगे किस नेचर का है, एसिड नेचर का है। क्या ये बात क्लियर हुई? क्या बच्चे लोग आपको ये बात क्लियर हो गई कि आखिर वो कैसे नेचर का होगा, एसिड नेचर का ही होगा। तो आपको ये बात ध्यान देनी है, क्लियर है। तो मेथिल ऑरेंज सॉल्यूशन में आपको कोई भी कलर में चेंजेस नहीं मिलेंगे। तो आपको चेंजेस कहाँ कहाँ मिलेंगे, आपको चेंजेस एक तो मिलेगा ब्लू लिटमस पेपर में, अगर वो एसिड है तो ब्लू लिटमस पेपर रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, और आपको एक चेंज मिलेगा फिनोफ्थलीन में, क्योंकि फिनोफ्थलीन रेड कलर का सॉल्यूशन दे देगा अगर वो एसिड है तो, अगर वो एसिड है तो, अगर वह सॉल्यूशन एसिड है तो आपको फिनोफ्थलीन रेड कलर का सॉल्यूशन देगा, रेड कलर की इंडिकेशन देगा। क्या बात क्लियर हुई? नो चेंजेस कहाँ कहाँ रहेंगे, मेथिल ऑरेंज में आपको नो चेंजेस मिलेगा। मेथिल ऑरेंज का अगर सॉल्यूशन आपने मिलाया है तो अगर वो एसिड है, बाय नेचर वो एसिड है, वह कंपाउंड क्या है, एसिड है, तो वहाँ पर आपको नो चेंजेस देखेंगे, आपको कोई कलर अनदर कलर नहीं मिलेगा। इसी तरह से रेड लिटमस पेपर के केस में भी होगा कि रेड लिटमस पेपर अपने कलर को चेंज नहीं करेगा जब वो एसिड होगा। क्या ये बात क्लियर हो गई? क्या ये बात क्लियर हो गई एसिड के केस में? अगर सपोज करो आप एक एक अनदर एग्जांपल और ले लेते हैं, आपके पास एन ए ओ एच का सॉल्यूशन है, किसका है, एन ए ओ एच का सॉल्यूशन है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन है, बट आपको नहीं पता, आपके इन्विजिलेटर ने बोला कि बच्चा लोग आप इसको बताओ कि इसका नेचर कैसा है, आप फिर क्या करोगे, वही करोगे, आप रेड लिटमस पेपर को लेके जाओगे, अगर रेड अब ब्लू हो जाए, रेड क्या हो जाए, ब्लू हो जाए, तो आपको श्योर हो जाना है कि ये क्या है, ये बेसिक नेचर का कंपाउंड है, ये बेस है, ये कोई ना कोई बेस है। अगर रेड क्या हो जाए, ब्लू हो जाए, अगर मान लो ब्लू को लेके गए, ब्लू लिटमस पेपर को लेके गए और इसने नो चेंजेस दिखा दिए, नो चेंजेस दिखा दिए, तो भी आपको कंफर्म हो जाना है कि ये बेस है, क्योंकि भाई एसिड होता तो क्या हो जाता, रेड में कन्वर्ट हो जाता, बट ऐसा नहीं हुआ। अगर आप मान लो फिनोफ्थलीन के पास लेके गए, कैसे फिनोफ्थलीन के पास लेके गए या फिनोफ्थलीन के सोल्यूशन से मिलाया, और अगर वह येलो कंपाउंड दे दे, यानी येलो कलर का सॉल्यूशन बना दे, यानी येलो कलर का इंडिकेशन दे दे, तो भी आपको कंफर्म हो जाना है कि ये बेस है। क्या है? बाय द नेचर ये बेस है। क्लियर है ये बात? और अगर सपोज कर लो आप मेथिल ऑरेंज के पास लेके गए और मेथिल ऑरेंज का सॉल्यूशन आपको यहाँ पे पिंक कलर दे दे, कैसा? पिंक कलर, तो आपको बच्चे लोग ये कलर याद होने चाहिए। इसी वजह से हम बोलते हैं कॉपी पेन लेके बैठा करें। अब जैसे हमने बोला एन ए ओ एच में रेड लिटमस पेपर ब्लू हो जाएगा, तो आप वहाँ पे लिख लो कि भाई red becomes blue in the case of base, ठीक है। Blue litmus paper can't be show any changes, तो वो जो है कोई भी चेंजेस शो नहीं करेगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो वहाँ पर भी बेस होगा। फिनोफ्थेलिन के केस में आप यहाँ पे बताओ कि सॉल्यूशन विल कन्वर्ट, कैसा कन्वर्ट हो जाएगा? वो येलो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, येलो कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे ये बात पता होनी चाहिए कि अगर येलो हो गया सॉल्यूशन तब भी वो क्या है, बेस है। अगर मान लो मेथिल ऑरेंज का सॉल्यूशन है और मेथिल ऑरेंज का सॉल्यूशन अगर मान लो पिंक में कन्वर्ट हो गया, पिंक कलर में कन्वर्ट हो गया, तो भी आप क्या बोलोगे कि वो बेस है। क्या बोलोगे बच्चे लोग? वह कंपाउंड बेस होगा। Is it clear और नॉट? आई होप कि आपको पहली एक्टिविटी आज पूरी क्लियर होगी। तो सारी की सारी एक्टिविटी कराई जाएंगी। बच्चे लोग हम अपना काम ईमानदारी से कर रहे हैं, आपको भी अपना काम ईमानदारी से करना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी। तो थैंक यू सो मच, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।